अगर आप सफलता का गलत प्लान बना रहे हैं तो जाने अन जाने में आप फेल होने का प्लान बना रहे हैं अगर आपको ये बात पसंद आई तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करें दोस्तों कभी आपने गिराड का नाम सुना है गिराड को गिनिस बुक आफ वर्ल्ल रिकॉर्ड ने एक महानतम सेल्समेन का खिताब दिया गिराड ने कहा कि सफलता पाने के लिए कोई लिफ्ट नहीं होती सफलता पाने के लिए आपको एक-एक सीडी चड़कर ही सफलता तक पहुँचना होता है क्योंकि इसके लिए कोई शौट कट नहीं होता और महनत का कोई दूसरा विकल्प नहीं होता हमारे देश के महान दार्षनिक स्वामी विवेका नंजी ने कहा कि पानी की एक बूंद पत्थर पर निशान नहीं छोड़ सकती लेकिन अगर पानी की एक बूंद निरंतर एक इस्थान पर लंबे समय तक पढ़ती रहे तो पत्थर पर भी गहरा निशान बना सकती है दोस्तों क्या आपने काईजेन सिधान का नाम सुना है जापानी में काईजेन का मतलब है बेहतरी के लिए निरंतर बदलाव करना और जब तक बदलाव करना जब तक आप सफलता की चरम सीमा तक ना पहुंच जाएं जैपनीज प्रोड़क्ट्स इसलिए फेमस हैं क्योंकि वो समय के अनुसार टेक्नलोजी में आयो परिवर्तन को अडॉप्ट करते हैं और अपने प्रोड़क्ट को पिछले प्रोड़क्ट की अपेक्षा और अधिक बेहतर बनाने पर निरंतर प्रयास करते हैं बिजनस में बेहतर और तेजगती करने के लिए आपको इस नियम का पालन करना होगा और ये नियम हमें बताता है कि किस तरह से हम अपने समय का सद उप्योग कर सकते हैं बहुत सारे बिजनसमेंट से जब मैंने पूछा कि आप अपने बिजनस का शिडियूल बताएं तो उन्हें बताया कि हम सुभा 9 बजे आफिस जाते हैं और शाम को 7 बजे वापस आते हैं और कुछ बिजनसमेन ने कहा हम सुभा 10 बज जाते हैं शाम को 8 बजे वापस आते हैं और कई बार तो वापस आने का समय भी निश्चित नहीं होता आज मैं आपको बताता हूँ कि समय का सही utilization कैसे किया जाना चाहिए ताकि आपके दोरा business में दिये गए समय से आपको बहुत अच्छा result प्राप्त हो जब आप सुबा सुबा office जाएं तो कम से कम आदे से एक घंटे का समय अपने administration को दें आपके team को दें कि किसको क्या कारे करना है किसकी क्या जिम्मेदारी है किसकी क्या responsibilities है किसको क्या क्या चीजें देखनी है किसको क्या क्या चीजें manage करनी है और जब आप एक घंटे के समय में अपनी पूरी team को coordinate कर दें कि उनको क्या क्या काम किसके सवस्था में करना है उसके बाद 2-3 गंटे का समय अपने business में regular consumers के उपर लगाएं क्या आपके regular consumers कौन है, उनकी requirements क्या है, उनकी problems क्या है, उनके solutions क्या है उनको कितना metal dispatch करना है, किसका sales return आना है, और उनकी problems को समझना और उनको solve करना बहुत सारे businessmen के साथ मैंने एक problem देखी है, कि वो कई बार अपना lunch समय से नहीं करते कई बार वो कहते हैं, कि lunch करने का time नहीं मिल पाया, या आज मैंने 2 बजे lunch किया, आज मैंने 5 बजे lunch किया आज पूरे दिन में एक बार भी मुझे समय नहीं मिला, कि मैं lunch कर सकता निश्यत समय पर अपना lunch करें, एक से एड़ बजे के बीच में आपना lunch करें और लंच करने के बाद जो second half का session जब शुरू होता है, second half का time शुरू होता है, तो उसमें आपको 2-3 घंटे का समय देना है, आपको कोशिश करनी है, try to find out new buyer, new supplier, new vendor, new client, new dealer, new distributor, कहने का मतलब आपने अपने समय को 2 हिस्सों में बाढ़ दिया, पहले इससे में आप regular वो काम करते हैं, जिससे आपका business चलता है, और second half के बाद में आपको सारा समय utilize करना है, जहाँ पर आप एक नई team के साथ काम करें, नई लोगों को ढूंडने पर प्रयास करें, मतलब व्यापार में तरकी की ओग ध्यान दें, साथी साथ powers को delegate करें, अभी बहुत सारे businessmen के साथ क्या problem है, कि वो सारी की सारी commanding अपने हाथ में रखना चाता है, वो sales भी खुद manage करता है, वो purchase भी खुद manage करता है, वो dispatch भी खुद manage करता है, तो आपको हर responsible person को उसकी responsibilities देनी हैं, और उससे सम्मदित कारे प्रनाली उसको समझानी है, ताकि हर व्यक्ती आपने द्वारा निर्धारित क काम को असानी से कर सके, उसके बाद में लास्ट का जो ए घंटे का समय हो, वहाँ पर आपको देखना है आपके पूरे दिन का क्या review रहा, किस-किस ने क्या-क्या responsibilities ली थी, उन responsibilities के विहाफ पर उन्होंने क्या result आपको दिया, और ये सारा management आपको time utilization के इस formula का इस्तिमाल करना है अपने business में, ताकि आप अपने पूरे दिन चर्या का ठीक तरीके से सदुपयोग कर सकें, और साथी साथ इस पूरे system को आपको follow करना है चार से पास दिन, एक दिन पूरे week के review पर लगाएं, मतलब किस-किस responsibilities को, किस विक्ति को दिया था, उनसे क्या output लेना है, उनका क्या input है, उनके क्या questions है, उनके क्या queries है, उनके क्या solutions है, और किस तरह से आपको manage करना है, अपना अगला week, ताकि आप next week की planning advance में कर सकें, किस-किस vendor से meeting है, किस-किस supplier से meeting है, कितने नई clients से meeting है, कितने old clients से मुझे reorder generate करने है, और छीक इस सिद्धान का पालन करके, आप हमेशा चार week होते हैं, और उन चार week में जब आप इस management के सिद्धानत का इस्तिमाल करेंगे, तो आसानी से आप पूरे month का management system तयार कर पाएंगे, और month ending पर आपको manage करना है, पूरे महीने का review, मतलब पूरे महीने में, किस-किस दिन में, किस-किस हफते में, कितने-कितने duration में, आप आपको review निकालना है, कि previous month की अपेक्षा, इस month आपका क्या result रहा, उसी के अनुसार आपको निर्धारित करना है, कि अगले महीने आपके क्या target होने चाहिए, कितनी sales बढ़ने चाहिए, कितना input आना चाहिए, कितना expenditure होना चाहिए, और ठीक इसी formula का इस्तिमाल करके, आप 3 म महा का, 6 महा का, और एक वर्ष का पुरा प्लान तयार करें, जब आप एक वर्ष का प्लान तयार करने में सक्षम होंगे, तो आप past performance के according, अगले 5 वर्ष का प्लान बनाने में भी सक्षम होंगे, बिजनस में बहुत अधिक सफलता पाने के लिए, ये ज़रूरी नहीं कि सार के सारी कमांड आपके हाथ में हो, बिजनस में केवल वही व्यक्ति सफल होता है, जो second leadership generation तयार करता है, मतलब आपके बिना आपका business कौन समाल सकता है, और वो लोग केवल second generation के होते हैं, और उस second generation की team को, second leadership की team को तयार करके, अपने business को धीरे धीरे expansion पर लेके जाएं, ना के बावजूद भी सफलता नहीं मिलती, क्योंकि उनको नहीं पता होता कि जो plan उन्हें बनाया है, वो आपके business की सफलता के लिए सही है भी या नहीं, क्योंकि आप ये नहीं समझ पाते, आप fail to plan है, या plan to fail है, इसी लिए जूरुत पढ़ती है एक analyst की, जो बता सके कि आपके business में किस तरीके का plan design होना चाहिए, business में success के लिए और expansion के लिए अगर आपको plan बनाने में हमारी कोई help चाहिए, तो आप मेरी team को contact कर सकते हैं, ये वीडियो आपके circle में बहुत सार लोगों के लिए बहु मुल्य हो सकता है, इसलिए मेरा आप से request है कि Facebook and WhatsApp के माध्यम से इस वी अभूशे की काम ना करता हूँ, जै हिंद, जै भारत!